दोस्तों, आज आप लोगों के लिए पांच ऐसे फ्रॉड लोन एप्लीकेशंस लाया हूं जिसके थ्रू आप लोग आसानी से तीस हजार तक निकाल सकते हो। आप लोगों को पता है कि फर्जी लोन एप्लीकेशन जो है वो किस तरीके का काम करते हैं, तो आप लोगों को थोड़ा सा सावधानी बरतना ज़रूरी है अगर आप लोगों को पैसा निकालना है ये सब एप्लीकेशन एप्लीकेशन से। तो आप लोगों को सारा कुछ डिटेल वाइज बताऊंगा कौन सा कौन सा वो लोन एप्लीकेशन है जहां से आप लोग अच्छा खासा जो है पैसा निकाल सकते हो। और यहाँ पर आप लोगों को बता दूं, आपको पैसा वापस भी नहीं करना है क्योंकि ये फेक लोन एप्लीकेशन है, ये आरबीआई से रजिस्टर्ड नहीं है और ये जो भी है ये चाइना के चाइना से ऑपरेटेड है, प्ले स्टोर से गायब हो चुका है। लेकिन कुछ ऐसा एप्लीकेशन है बीच बीच में, ऐसा दो एक दो एप्लीकेशन है जो कि प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, लेकिन वो कुछ अलग तरीके का नाम लिखा होता है और आप लोगों को पता भी नहीं होगा वो लोन देता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को बता दूंगा कि वो बाहर से देखने में कुछ है, अंदर का कुछ अलग दिखता है और लोन भी प्रोवाइड करता है। वो फेक लोन एप्लीकेशन सात दिन का लोन एप्लीकेशन है। तो आप लोगों को लोन कैसे लेना है, कौन सा कौन सा वो एप्लीकेशन है वो आप लोगों को बताऊंगा और आप लोगों को प्रोसेस भी बताऊंगा कि किस तरीके से आप लोग पैसा निकाल सकते हो। वीडियो पूरा एंड तक देखना है आप लोगों को बिना स्किप किए हुए। अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किया तो सभी रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पे चलता हूं और आप लोगों को वो पांच लोन एप्लीकेशंस के बारे में बताऊंगा जो कि आप लोगों को लोन जो है मिल सकता है, पैसा आप लोग उससे लूट सकते हो और पैसा भी आप लोगों को वापस करना नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों, सबसे पहला जो लोन एप्लीकेशंस का नाम है, जैसे कि स्क्रीनशॉट में आप लोगों को देखने को मिल रहा है, रस loan, R U S H L O N. ये जो है गूगल प्ले स्टोर पर ऐसा जो है लिस्टिंग है, दिख रहा है। लेकिन पहले वाले एक वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये गूगल प्ले अगर ऊपर में लिखा होगा मतलब ये जो है फेक है, ये इसका जो भी है वेबसाइट का डिजाइन किया हुआ है, ठीक है, ताकि लोगों को बेवकूफ बना सके। जो कि यहाँ पर रेटिंग्स है three ratings, seven point eight M B का साइज है और वन के डाउनलोड्स हो चुका है ऑलरेडी, ठीक है। ये जो भी है लोन प्रोवाइड करता है और ये सात दिन का लोन एप्लीकेशन है, फेक लोन एप्लीकेशन है। आप लोग इससे पैसा आसानी से निकाल सकते हो। जो दूसरा लोन एप्लीकेशन है उसका नाम है, आप लोगों को स्क्रीनशॉट में देखने को मिल रहा है, यू मनी एक्सपेंस ट्रैकर। तो ये जो लोन एप्लीकेशन है ये भी आप लोगों को लोन प्रोवाइड करेगा, ठीक है। ये फर्जी लोन एप्लीकेशन है, ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं चलेगा, लोगों को पता नहीं चलेगा, आरबीआई को भी पता नहीं चलेगा कि ये जो है लोन प्रोवाइड कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर अंदर लोन प्रोवाइड करा जाता है, बाहर जो है कुछ अलग चीज़ें यहाँ पर लिखा होता है, मतलब स्क्रीनशॉट जो भी है वो अलग है, ठीक है, ताकि बाहर से किसी को पता ना चले, नहीं तो ये लोग तो डिलीट कर देगा, आप लोगों को पता है। तो ये जो लोन एप्लीकेशन है इसके थ्रू भी आप लोग पैसा निकाल सकते हो। जो तीसरा लोन एप्लीकेशन है उसका नाम है एम कैपिटल रिलायबल। जो ये एप्लीकेशन है ये प्ले स्टोर पर अवेलेबल नहीं है, ये गूगल क्रोम ब्राउजर में अगर जाके सर्च करते हो तो आप लोगों को मिल जाएगा। ये भी फर्जी लोन एप्लीकेशन है, बाईस एमबी का साइज है, फोर पॉइंट सिक्स का रेटिंग्स है और यहाँ पर आप लोगों का अबाउट द एप्लीकेशन बहुत सारा कुछ लिखा है, देखना नहीं है। आप लोगों को लोन जो है लेना है, मतलब पैसा उसके लूटना है, सिंपल सा बात है।
जो चौथा लोन एप्लीकेशन है वो है credit spectra clean clear insight. तो ये जो भी है ये भी आप लोगों को लोन प्रोवाइड करेगा। बाहर से जो है इस तरीके का इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिल रहा है, इससे भी आप लोग अच्छा खासा यहाँ से पैसा निकाल सकते हो, ठीक है। जो लास्ट एप्लीकेशन है उसका नाम आप लोगों को बता देता हूं, उसका नाम है स्क्रिप्ट टू टॉक। ये जो एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर अवेलेबल है, लेकिन लोगों को पता ही नहीं कि ये लोन एप्लीकेशन है। अब यहाँ पर क्या है कि गूगल को ना पता चले, इसलिए ये लोग क्या कर रहे हैं कि बाहर में कुछ अलग चीज दिखा रहा है। अब क्या है इसमें, age text to text Android speech application बनाकर रखे हुए हैं और अंदर लोन प्रोवाइड कर रहे हैं। बाहर का जो है कुछ अलग दिख रहा है और अंदर लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये लोन एप्लीकेशन जो है आप लोगों को पैसा जो है दे सकता है, आप लोग इससे अप्लाई कर सकते हो। लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड करने वाला हूं। अगर आप फर्जी लोन एप्लीकेशन से पैसा निकालने वाले हो, सोच रहे हो अगर, तो आप लोगों को बता दूं कि ये जो है फर्जी लोन एप्लीकेशन है और फर्जी लोन एप्लीकेशन किस तरीके से हैरेसमेंट करता है लोगों को, आप लोगों को शायद पता ही होगा। तो आप लोग अगर इसमें ट्राई करना चाहते हो तो आप लोगों को सबसे पहले अपना एक फ़ोन जो है नया फ़ोन लेना पड़ेगा, या फिर जो भी फ़ोन है वो फुल्ली फॉर्मेट किया हुआ होना चाहिए, उसमें कोई भी डेटा इंसर्ट नहीं होना चाहिए। अब क्या करना है, उसके बाद एक अगर आपके पास जो भी सिम कार्ड है आप यूज़ कर रहे हो या फिर वो सिम आप यूज़ नहीं करते उसको रिचार्ज कर लो, उस सिम कार्ड से लॉगिन करो। लॉगिन करने के बाद आपके फ़ोन पे, मतलब उससे पहले लॉगिन करने से पहले आपको करना होगा, ठीक है। आपके फ़ोन में कॉन्टैक्ट लिस्ट में जाके फेक कॉन्टैक्ट्स आप लोगों को बना लेना है, 20-30 कॉन्टैक्ट्स आपको बनाना है। बाकी आप लोगों को कुछ भी करना नहीं है, वो लोग सिर्फ देखेगा कि आपका जो भी कॉन्टैक्ट लिस्ट है उनके पास जा रहा है या फिर नहीं जा रहा है, ठीक है। जो भी है कुछ टेक्स्ट वगैरह वो लोग चेक करेगा कि कोई भी टेक्स्ट है या फिर नहीं है। बाकी यहाँ पर आप लोगों को अगर रेफरेंस नंबर पे कोई भी नंबर डालने के लिए बोल रहे हैं तो वो तो फेक नंबर से आप डाल ही दोगे, वहाँ पर कोई भी वेरिफिकेशन होता नहीं है। ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखो, क्योंकि अगर ओरिजिनल चला जाता है, कोई भी कॉन्टैक्ट अगर ओरिजिनल चला जाता है उनके पास, तो हैरेसमेंट आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत जो है सामना करना पड़ सकता है, बहुत ज़्यादा हैरेसमेंट होगा आप लोगों को, आपके साथ जो है बहुत गंदा चीज़ भी हो सकता है, क्योंकि फोटो मॉर्फ जो है ये लोग करते हैं और गंदा पिक्चर्स के साथ पिक्चर सेंड कर देते हैं, आपके जो भी कॉन्टैक्ट लिस्ट है उनके साथ शेयर कर देते हैं, जो कि ये गलत चीज़ है। आप लोग अगर लोन लेना चाहते हो ये सब एप्लीकेशन से, तो आप लोगों को पैसा तो वापस करना नहीं है, वो सिबिल पर भी जो है इफेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि ये आरबीआई से रजिस्टर्ड नहीं है। और आप लोगों को जो प्रोसेस बताई वो प्रोसेस अप्लाई करके आप लोग पैसा आसानी से जो है निकाल सकते हो। ट्राई जरूर करें, पैसा मिले तो मिले, नहीं मिले तो कोई दिक्कत नहीं है। आप लोगों को नया एप्लीकेशन बताऊंगा किस तरीके से आप लोगों को मिलने वाला है, क्योंकि फर्जी लोन एप्लीकेशन यहाँ से पैसा जो है दे सकता है, आप लोगों को बता रहा हूँ पैसा दे सकता है, ठीक है। फर्जी लोन एप्लीकेशन ही एक ऐसा एप्लीकेशन है जो कि पैसा आप लोगों को प्रोवाइड कर सकता है। एनबीएफसी नहीं करेगा क्योंकि उन लोगों के पास जो भी है आपका डॉक्यूमेंट्स है, लेकिन फर्जी लोन एप्लीकेशन जो नया आ रहा है वो आप लोगों को पैसा प्रोवाइड कर सकता है, ठीक है। तो आप लोग जरूर से जरूर ट्राई करें, अगर मिलता है तो आप लोग कमेंट में जरूर बताना, दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि लोगों को भी जो है आसानी हो लूटने के लिए। मैं आप लोगों को लूटने का प्रोसेस बता रहा हूँ, चलो कोई बात नहीं, फर्जी है, फर्जी को फर्जी से ही आप लोगों को देखना होगा ना, जैसा है उसको उसी तरीके से देखना पड़ता है। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।